स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रभा में दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे पेंटिंग फाइन आर्ट का क्लास 11 का चेप्टर नंबर 6 मौरेश रूंकुशान तता गुप्तकाल में कला बेटा इससे पहले जो आपके दो चेप्टर हैं मिट्ट अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप इन दोनों चेप्टर पर बेस्ट वीडियो देख सकते हैं लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी बेटा अगर आप सिक्षा प्रभा पर पहली बार आए है या आपने अभी तक शिक्षा प्रभा को अटान आपको मिलते रहें शुरू करते हैं बीटा विडियो इस विडियो में सबसे पहले जो आपका चेप्टर नॉबर 6 में आपको दिया गया है कि मौरे काल तो मौर्ये काल बीटा चंदरगुप्त मौरे वाले पीरिड की बात यहां पर हो रही है आप सभी नेएनका ना अगर हम कला की रिरिष्टी से बात करें तो यहीं से एक तरह से एक जो मूर्ती कला है वो बननी प्रारम हुई अब लोग कहेंगे जिस इंदुगाटी कला में भी कुछ मूर्तियां हमने पढ़ी हैं लेकिन वो सभी मूर्तियां जो थी वो अनुपाथ हीन या कलाकार का जहां पर जैसे मन किया उन्होंने उन मूर्तियों को बना दिया लेकिन एक विधा एक तकनीक के अकॉर्डिंग जो मूर्तियां बननी शुरू ही वो हम मौर्यकाल से देखते हैं मौर्यकाल के बाद शुंकाल में वो परंपरा आगे बड़ी फिर उसके बाद कुछान कला में कुछ गुप्त काल में हमने जो कला देखी चाहे वो चित्र कला है मंदिर वास्तु कला है या फिर मूर्ति कला है वो अपने चरम पर थी इसी वज़े से गुप्त काल को कला के चित्र का स्वान युग कहा जाता है मौर्यकाल में जो मूर्ति शिल्प आपको स्लेबस में दिये गए जो कि यक्षनी के नाम से जानते हैं, जो कि बिहार में है, बिहार की राजनी पतना में है, और दूसरा है सिही शिर्स, जो कि एकाश्म स्थंब से बना हुआ है, एकाश्म यानि कि एक ही पत्थर को जब हम काट करके किसी मुर्ति शिल्प का निर्मान करेंगे, तो उसको बोले जिसके बारे में आप लोग पढ़ेंगे मौरे कला की बिटा एक बहुत खास विशेष्टा थी वो धी आपदार पॉलिष मौरे कालीन जितने भी मौरती शिल्फ थे उस पे एक अलग तरीके की पॉलिष की गई होती ती जिससे उस मौरती शिल्फ में एक साइन निकलाती थी आज भी आप मौरे कालीन मूर्ती श्रीपों को देखोगे तो वो आज भी आपको ऐसे लगेगा जैसे अभी जल्दी में ही इन पर पॉलिश की गई है और वो कलाकार किस तरह से उस पॉलिश का निर्मान करते थे इसके बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है कि कैसे वो आज की डेट में भी देखने पर नई लगती है इसके बाद बिटा जो कुशान काला है सुंकाल में क्या हुआ जो काम मौरे काल में हुआ उसी काम को थोड़ा सा बड़ा किया गया देख रेक की गई उस काम की और उनमें सुधार किये गई जैसे सांची का इस थूपता बना मौरे काल में लेकिन उसके अंदर तोरण द्वार बनवा दिया गया तोरण द्वार मतलब ऐसे बड़े बड़े दरवाजे बनवा दिया गया उसका विस्तार कर दिया गया तो सुंकाल में क्या हुआ जो मौरे में था बस उसी की देख रे जिसको हम कंवा दे तनopic तरो गांधार कलाा शेली, गांधार कला शेली क्यों नाम दे त़ते क्यों कि यह गांधार प्रस्टीर आजसे आ सपास रखंगा है यह और पर कुषानंत के हरुच वंसके कालीम समय से. अब गान्धार कलाशली को दूसरे किस नाम से जाना जाता है तो गरीको-ромan कला इसको बोला जाता है, जो की मत्रा कला शली है इसका जो पत्थर है जिस पत्थर से मूरत्शिल्क बने है वो है बल्लवा पत्थर चुनाछसन स्टोन पत्थर जो की गुलाबी और जो आपका गांधार कलाशली में या फिर ग्रिको रोमन में जो आपको पत्थर है जिससे मुतिशिल्प बने है वह है ग्रेनाइट का पत्थर सबसे बड़ा डिफरेंस तो यही हो गया कि जो आपकी मत्राशली है वो आपकी कब से शुरू है मतलब पुराने दौर से यानि मौरेकाल से है लेकिन गांधार का वश्तित में आई एकदम से कुशान काल के समय में अस्तित में आई और कुशान काल पीरियड जैसे खतम हुआ बैसे आपकी ये गांधार कला शेली भी खतम हुए यानि बुप्तकाल तक आगे नहीं गई पहला डिफरेंस य हो जाता है दूसरा हो जाता है मत्रा कला में पत्फर था आपका लाल बलवा पत्थर और यहां पर गांधार कले शेली में इसको हम पूरी तरह से भार्तियं बो लेकिन जो गांधार कला शेली है वहां पर जो मूर्ती शिल्प बने है उनमें थोड़ा थोड़ा ग्रिक और रोमन प्रभाव है इसलिए इसको ग्रिक और रोमन कला भी बोला जाता है तीसरा डिफरेंस आप यह दिखा सकते है चौता गांधार कला शेली में विटा क्या है कि जो मूर्ती शिल्प बने है वो सिर्फ और सिर्फ भगवान बुद्ध पराधारित बने है और मत्रा कला शेली में जो मूर्ती शिल्प बने है वो सभी धर्मों पर यानि बहुत धरम पर भी है जैन धरम पर भी है और हिंदू धर्म पर भी है और इसके अलावा खिलोने भी तो यह थे कुछ important differences किस-किस में गांधार कलाशली में और मत्रा कलाशली में यह बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट कोईशन है इसलिह मैं इसको इतना टाइम दिया है उमेद है कि यह कोईशन आप से एक्जाम में पूछा जा सकता है इसके बाद आप लोगों का जो स्लेबस में कुछ मूर्ति शिल्फ दिखाए गए हैं जिसमें कि आप अंतर कर सकते हो गांधार कलाशली के मूर्ति शिल्फ में और मत्रा कलाशली के मूर्ति शिल्फ में तो मत्रा कला में यह जो रड कलर में थोड़ा-थोड़ा सा मूर्ति शि आपको दिख रहे हैं यह गांधार कलाशली के हैं तो अगर आप दोनों मूर्तिशिल्फ गांधार कलाशली के मूर्तिशिल्फ को देखोगे तो इस मूर्तिशिल्फ में आपको दिख जाएगा कि उन्होंने जो ड्रेस पहनी हुए उस पर जो सलवटे हैं वो थोड़ा सा ग्र रेड यानि गुलाबी पत्थर से बना हुआ है तो उसके अंदर आपको बहुत ही मतलब आत्मिक भाव के दर्शन होंगे और कहीं से भी किसी दूसरी कला का कला की परचाई आपको इस मूर्तिशिल्प में देखने के लिए नहीं मिलेगी इसके बाद हम लोग पढ़ने जा रह पूरी तरह से भारतिय कलाती तो पत्थर कौन सा है चुनार सेंड स्ट्रोन पत्थर है गुलावी रंगा पत्थर है यह आसी ही सिर्ष वही है जो आपको एक रुपे के सिक्के पर भी देखने मिल जाता है तो मौर्रे काल में सम्राट असोप ने बहुत सारे स्थंब बनवा तो सारनात का जो स्थंब ता उस स्थंब के शीर्ष पर इसको रखा गया था और जो आप नीचे यहां पर आपको यह दिख रहा है यह चोकी उल्टे कमल के आकार की यह उस किसके उपर थी एक स्थंब के उपर थी चिक है उस स्थंब के उपर यह चोकी है और वहां पर यह को अंकित किया गया है चार सिही जो है वो चारो दिशाओं में उन चारो सिही का फेस दिखाया गया है और यह आप ध्यान से इस मूर्ति को अगर देखेंगे तो आपको दिखेगा यह जो इनका फेस वो चारो दिशाओं की तरफ है और इनके पैर के नीचे यानि चारो दिशा उनके पैर के नीचे 24 तीलियों वाला एक चक्र बनाया गया है जो कि इस दिन के 24 घंटों को दिखाता है और जब चारों दिशा में चार से हैं तो चार दिशा में चार चक्र हो गए और उन चक्रों के बीच में जिन पशुओं को दिखाया गया है वो है शेर, हाथी, घोड़ा और बैल तो ये चार पशुओं हैं जो कि गती में और ताकत में मतलब काफी महत्व हैं संस्कृति में हमारी संस्कृति में शीही का भी घोड़े का भी बैल का भी और हाती का भी तो ये मैंने आपको बता दिया है कि सीही शीर्स जो है मौरे कालीन है सारनात में मिला है उत्त पूर्व तीसरी शताब्दी है, यही था तो इस समय यह बना हुआ है, वर्तमान में अगर विटा आप इसको देखना चाहते हैं, तो यह सारनाथ संग्राले उत्तर प्रदेश में सुरक्षित है, इसके बारे में काफी चीज वैसे तो हमने देख ली है, लेकिन फिर भी थोड सबसे पहले जो अपना भाषन दिया था, या फिर एक तरह से कहें, कि जो प्रवचन दिया था, जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, तो सबसे पहला प्रवचन उन्होंने सारनाथ में ही दिया था, तो इसी के प्रभाव पर सम्राठ अशोक ने क्या किया, धर्म, च कहां है, उत्तरप्रदेश में, अब सम्राठ अशोक ने बहुत धर्म कैसे अपनाया, आप सभी को लगबग पता होगा, उसने कलिंग का युद्ध किया, उसमें बहुत सारे लोग मारे गए, उससे पहले वो जेन धर्मी था, क्योंकि उसके पिता जेन धर्मी था, क्योंकि को लगा कि हां, अब मुझे आहिंजा का रास्ता अपना लेना चाहिए, और उसी के प्रभाव में पढ़कर उसने फिर जगा जगा पर बहुत धर्म का प्रचार किया, बहुत सी बहुत इमारतों का निर्माण किया, जिसमें एक इस थंब भी है, वर्तमान में इस थंब है, और उसके उन तुकणों को सम्हाल के रखा गया है, जैसे कि कमल की आकरती वाला घंटी नुमा आधार जो कि मैंने आपको यहां पर राउंड सगल करके बताया था, घंटी नुमा आधार के उपर गोल चक्र जिस पर शक्तिव साहस से भरे हुए चार पशों है, हाती, बैल, स और गोड़ा और घड़ी की सुईयों के अनुरूप धोड़ते हुए इनको दिखाया है, यानि कि क्लोपवाइस डिरेक्शन में इनको दिखाया गया है, चौबिस तीलियों वाला धर्म चक्र एक बना हुआ है, जो कि दिन के चौबिस गंटों को दिखाता है, जो चार शिह दिसाओं में मुह करके बैठे हुए है, रोबिला अंदाज है उनका और उनकी पीठ हापस में सटी हुई है, और ये चोबिस तीलियों वाला धर्म चक्र है वो सारनाथ संग्राले में इन दिनों रखा हुआ है, वहाँ पर आप जाकर कि इस स्थंब को मतलब देख सकते हैं, इसके अलावा इसमें इस चिन का हम प्रयोग जो है वो रास्टे चिन के तौर पे भी करते हैं, इस से जादा इसके बारे में डिटेलिंग देने की आपको जरुरत नहीं है, एक जो कोशन आएगा उसमें आप इतना कुछ लिख सकते हैं, जो सेकेंड मूर्ती शिल्पे आप आपको डिखाया गया है इसको विख ईसको सामने से भी लिखाया गयां और पीछे से भी अज़ पी उचाया गया है तौर इसके अज़। ऱु इसके को बद हो पर जो पाशलिष टेकर के आज चे जब्धिन दिख रही है तो इस मूर्ती शिल्प Ó ने 7D मूर्ती शिल्प को शो चारो तरफ से तराशा गया है। लेकिन Ghandhar Shaili के जो मुर्ति होते थे उनको सिर्थ आगे से मतलब आगे से 3 x 4 हिस्स अगर किसी मुर्तिशिल्म को 4 हिस्स में बाटा जाए तो 3 x 4 हिस्से पर हिसको तराशा जाता था और पीछे का 1 5 4 हिस्स जो था उसको बिना तराशे ही छोड़ दिया जाता था यह अन्तर भी था, मत्रर कलाशली में और गांधार कलाशली में. मूरतीशिल्प अगर हम देख रहे हैं, तो एक महला का मूरतीशिल्प है, जिसição के उपरी शरीर उसने बुस्तेर नहीं की हैं, लेकिन शरीर के निचले बाब भाब पर उस finely एक धोती तो वो चमर उसके हाथ में है और जो इसका उल्टा हाथ है वो खंडित है जो इसका चेहरा है वो बालों पर इसने जूड़ा बांधा हुआ है पीछे की तरफ अगर हम देखते हैं और आगे माते पर भूमर लटका हुआ है चेहरे पर अगर हम देखते हैं जैसे कि यह एक नगन मूर्ती है शरीट के उपरी हिस्से पर वस्त नहीं है लेकिन चेहरे से देखने पर कहीं पर भी अश्लीलता हमको नजर नहीं आती उसका मुखे कारण यह है कि भारत में जो भी मूर्ती शिल्पिया चित्र इस तरह के बनाए जाते थे तो उसमें महिला को जो है मा की नजर से देखा जाता था तो उसके चहरे पर मात्रतु के भाव कलाकार अपने आपी चित्रे कर दिया करता था जब कि अगर हम ग्रिकिया यूमन में यूरोप में जाकर के देखेंगे वहां पर जो मूर्ती शिल्पिया चित्र बने है वह भी नगनवस्था में बने हुए लेकिन उनको देखने में वासना हमको दिखती है और यह चीज का अभाव रहता है हमारे भारतिय चित्रों में इस चित्र के बारे में मूर् पटना बिहार तो जो इसका राज्य है वो है बिहार बिहार की राजधानी पटना में एक महला है दिदार गंज जहां पर यह मूर्ति शिल्प मिला है बल्वा पथर से बना हुआ है तीसरी शताब दी इशापूर्व का है और वर्तमान में यह पटना संग्राले में रखा इस मूर्ति शिल्प के बारे में जो हमने देखा उसको एक्स्प्लेइन कर दिया लेकिन लिखा हुआ क्या है उसको भी हम देख लेते हैं तो यह आदम कद यानि कि जितने बड़े हम लोग हैं लगबाक उतनी बड़ी इसका आकार कि अगर बात की जाए तो पांच फुट छ इंच तो यह चोकी के बिना है और चोकी के साथ इसकी हाइट हो जाती है तो यह आदम कद चोरी वाग यक्षणी की मूर्ति है सीधे हाथ में उसने चोरी को पकड़ा हुआ है जिसको चमर भी बोल देते हैं जोकी कंदे के ऊपर है बाया हाथ इसका खंडित है एक सुंदर य जिस तरह से इसकी अपना श्रंगार करती है उस तरह का श्रंगार इस मूर्ति शिल्प का किया गया है इसने बालों में मस्तक में काने पे कान पर गले में कमर में अभुषन पहने हुए है कमर के निचले हिस्से में वस्र पहने हुए है शेहरे को प्रयाप्त गुलाई दी ग और जो पॉलिष को करके इस मूर्ती शिल्प पर चमक उत्पन की गई है तो यह था आपका सेकंड मूर्ती शिल्प चोरिवाहक या दिदार गंजयक्षी इसके अलावा एक जो मूर्ती शिल्प यहां पर आप देख रहे हैं यह देखिए इसका नाम है बोधी सत्व शिर्ष या बुद्ध शिर्ष यह वाला जो मूर्ती शिल्प है अगर आप इस मूर्ती शिल्प को ध्यान से देखेंगे तो इसका जो बाल है गुंग्राले है जूड़ा बंधा हुआ है आखें अधुखुली है जो इसका सीधा कान है वो खंडित है और गर्ण से नीचे का जो हिस्सा है इसका वो खंडित है इस मूर्ती शिल्प का जो पत्थर है वो लाल नहीं है ग्रे कलर का है और कहीं पर भी चेहरे के अंदर कोई भाव नजर नहीं आ रहे है तो भाव रहीत है भाव रहीत है और ग्रे कलर का पत्थर है इससे हम क्या समझते है कि यह जो मूर्ती शिल्प है वो गांधार कला शेल तो मतलब कालीन कला है और ग्रेड नाइट पत्थर से बना हुआ है जो कि जब ग्रे रंग है कुशानक जो समय है कहां पर यह दूसरय सकते हैं तो raf छेकल की मिलने से पाकिस्तान में मिल ऩो तक्षिला पाकिस्तान में मिला है और आज की डेट में हम इसको रास्ट्र संग्राले नई दिल्ली में देख सकते हैं इस चित्र के बारे में अगर हम बात करें तो गांदार शेली में बने बोधी शत्व शीष को तक्षिला पाकिस्तान से प्राप्त किया गया था कुशान काल से संबंदित ये शिष आकरती ईशा की दूसरी शताबदी की है और इसको हम भारति ग्रिको-रोमन या फिर हेलेनिस्टिक या ग्रिको-हेलेनिक नाम से भी जानते हैं ये सारे के सारे जो नाम है वो गांधार कलाशेली के नाम है गुंग्राले बाल बनाए गए हैं मोटी घुमावदार रेखाओं से होटों की बनावट आँखों के गेरे वै उभार आँखे जो है इनकी आधी बंद है पहले बनी मूर्तियों की तुल्ना में गालों की गोलाई थोड़ी कम है लियात्मक्ता का एहशास है और कहिन कहीं मेरी नजनों में अगर डॉक्टर अनंद कुमार सौमी ने भी घंधर शा·ली में बने हुए मोतियों को आत्मारिट पुतले जिसके अंदर भाव नहीं है चित्र और मूर्ति के जो आत्मा होती है वो भाव होते हैं और अगर किसी आकरती में खाव अगर नहीं है तो उसको कहा जाता है कि यह बेजान है तो इसी गारण से इस चिछ को आत्मरहित पुतले काता डॉक्तर आनंद कुमार स्वामी ने इसके अलावा बिटा आपके स्लेबस में एक और मूर्ति शिल्प है यह देखिए अब आपको यह मूर्ति शिल्प लाल दिख रहा है तो चाहिर सी बात है मूर्ति शिल्प लाल बलवा पत्थर से बना हुआ है तो यानि कि यह मत्रा कला शैलिका है चहरा अगर आप देखेंग तो अध भुली आंके है, गुम्राले बाल हैं, μोटे-मोटे होट है roughly chce चेहरे Wrestling में भाव है डरीचे मुहए है यानि कि इस मूर्ती में प्राण भी है भाव भी है यह मुर्ती शिंफ पह कहा जेन मुनी, मूर्थी शिल्पर श्रीवस्त का चीन होता था, तो इससे पता चलता है कि यह जेन प्रतिमा है, जेन तिधंकर गुपत काल की प्रतिमा है, अब सिर्फ मथरा कला केंद्री एक ऐसा कला केंद्र ता जहां पर तीनो धर्मों पर अधारेचित्र मिले थे, तो जेन ध तो जग्साइब नाम इन पांची श्ताब्दी के राज्य संग्राले लखना उत्तर प्रदेश में और लुषक्षित . वहां कि जिए संग्राली टेखे सांग्राले में जाकर के देखा जा सकता है . मुर्ति शिल्प के बारे में बात करें तो पदमाशन मुद्रा में महावीर को बठाया है यह महावीर का मुर्ति शिल्प है तो यानि कि यह मुर्ति शिल्प आपका जो दिया हुआ यह आधा दिया हुआ इसके पीछे से शेशनाग भी बना हुआ होना चाहिए क्यूंकि महाव बना हुआ है, शरीर भारीपन लिए हुए है, यहीं मत्राकला की पहचानती कि वहाँ पर जो आकरतियां बनी है, वो ऐसे पतली दूबली नहीं है, मतलब उनका जो शरीर है वो भारीपन ले हुए है, गुंग्राले बाल है, नाक, आंखे, बुह, कान, तथा होट, प्रयाप्त गुमाव लेकर के बनाए गए हैं, दिव्य ज्यान प्राप्ति की मुद्रा में ध्यान मुद्रा में जैन मुनी को बैठे हुए दिखाया गया है, मूर्ति के पीछे आभा मंडल अंकित किया गया है और उस आभा मंडल पे कुछ जैमिति आकतियां उकेरी गई हैं, तो वक्ष पास श्री वस्त्र का चिन भी मुर्तिकारा चित्रत किया। ये चार मुर्तिशिल्प आपके इसलेबस में इस बार आ रहे हैं। उन चार पर पड़ा है। मतर और गांधारकला, जो मुर्तियां हैं उनके अंतर हमने सीका। आशा करती हूँ वीडियो आपको काफी अच्छा लगा होगा, आपके लिए helpful रहा होगा, तो मेरी वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, नेक्स वीडियो में हम लोग इसी चैप्टर पर अधारित प्रश्मुत्तर